हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग बढ़िया होंगे। आप लोगों की डिमांड थी भाई कोई एनिमे पे कस्टम सेटअप लेके आओ, तो गाइस सिर्फ और सिर्फ Xiaomi theme और कुछ एक दो विजेट के यूज़ करने के बाद आप कुछ इस तरह का जो यूज़र इंटरफेस है अपने होम स्क्रीन पर ला सकते हैं। बट गाइस अगर आपके पास Xiaomi का डिवाइस नहीं है तो आपको कोई आइकन पैक को यूज़ करना पड़ेगा, अदरवाइज आप सब कुछ यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर गाइस आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का काफ़ी बढ़िया आपको जो अपना होम स्क्रीन सेटअप है वो Xiaomi theme की मदद से कस्टमाइज करने का मौका मिल सकता है। तो सब कुछ कैसे करना है आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो मेक श्योर आपने हमारे चैनल techrush को सब्सक्राइब नहीं किया है तो for more amazing Xiaomi custom setup देखने के लिए आप हमारे चैनल techrush को सब्सक्राइब जरूर करते हैं। तो आइए गाइस शुरू करते हैं इस वीडियो। अब गाइस यहाँ पर बात करते हैं एक कस्टम सेटअप के बारे में। तो गाइस देख सकते हैं काफ़ी मस्त आपको यहाँ पर जो क्लोक है, फॉर्मेट है, वॉलपेपर है, आइकन पैक है वो देखने को मिल जाता है। तो गाइस यहाँ पर हमने ऐसा कस्टमाइजेशन यूज़ किया है जो कि बिल्कुल फ्री है, एज वेल एज गाइस आपको रेगुलर डेली बेसिस में यूज़ करने में भी काफ़ी मजा आए। तो चलिए गाइस यहाँ पर वीडियो को लाइक कर दे और यहाँ पर बढ़ते हैं इस सेटअप की ओर। तो यहाँ पर डिफॉल्ट थीम हमने कर लिया है अप्लाई, तो आपको यहाँ पर समझाने में काफ़ी आसानी हो। तो गाइस यहाँ पर जल्द से जल्द मैं पूरे स्टेप कर लेता हूँ, तो वीडियो के साथ बने रहिए। तो गाइस यहाँ पर सबसे पहले आपको लॉक स्क्रीन का जो थीम है उसको अप्लाई कर लेना है। तो ये थीम का जो नाम है वो आप देख सकते हैं एनिमे घोस्ट। तो इस थीम का सिर्फ और सिर्फ गाइस आपको यहाँ पर लॉक स्क्रीन को कर लेना है अप्लाई। तो सबसे पहले हम कर लेते हैं लॉक स्क्रीन का यहाँ पर कस्टमाइजेशन, तो वो हमारा काम कंप्लीट हो जाए। तो यहाँ पर हमारा जो लॉक स्क्रीन है वो कंप्लीट हो चुका है। अब इसके बाद गाइस यहाँ पर दूसरा थीम को आपको डाउनलोड करना है। गाइस याद रखिए सभी थीम की जो लिंक है वो आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। तो यहाँ पर दूसरी थीम का जो नाम है वो है पी नोटी पाजा ट्वेल्व पॉइंट सिक्स। तो इस थीम का जो लिंक है वो आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। अब यहाँ पर लॉक स्क्रीन को छोड़ के सब कुछ अप्लाई कर लेना है, बट आइकन पैक को नहीं यूज करना है। आइकन पैक के लिए हम थीम नंबर तीन को यूज करेंगे। तो यहाँ पर गाइस हम देख सकते हैं कुछ इस तरह का जो हमारा लेआउट है वो हो चुका है। अब यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह का आपको यहाँ पर डिजाइन है, हमारे आइकन पैक है वो ले लेना है। अब बारी आती है वॉलपेपर की। डिस्क्रिप्शन में आपको वॉलपेपर की जो फाइल है वो देखने को मिल जाएगी, गूगल ड्राइव की मैं छोड़ दूंगा। तो आप सबसे पहले उसको होम स्क्रीन में कर लीजिए अप्लाई। मान लो अगर आपको कोई भी एरर आ जाती है, वॉलपेपर आपका जूम हो जाता है, तो डिस्क्रिप्शन में वॉलपेपर जूम को कैसे फिक्स किया जाए उसके बारे में मैंने आपको बता दिया है। अब बारी आती है के डब्ल्यू जी टी विजेट की। तो यहाँ पर लॉन्ग प्रेस करना है, आपको जाना है विजेट सेक्शन में, और विजेट में जाने के बाद गाइस आपको सिलेक्ट करना है के डब्ल्यू जी टी। अगर आपके पास यहाँ पर प्रो के डब्ल्यू जी टी नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका लिंक प्रोवाइड करवा दिया है, आप फाइंड आउट करके डाउनलोड कर सकते हैं। अब गाइस यहाँ पर सबसे पहले आपको वन क्रॉस वन का एक विजेट ले लेना है, उसको लॉन्ग प्रेस करके आपको कुछ इस तरह की साइज में रख लेना है। तो गाइस याद रखिए हमारा जो विजेट है वो कुछ इस तरह का हमने डिफॉल्ट सेट किया हुआ है।
अगर आपको पता नहीं है तो याद रखिए आपको कुछ इस तरह का लेना है, जहां तक ये जो एनिमी का हेयर स्टाइल है वहां तक छोड़ देना है। वैसे ही सेम आपको सेकंड विजेट लेना है जो कि हम यूज़ करने वाले हैं क्लॉक के लिए। तो अब इसके लिए भी सेम आपको करना है, वन क्रॉस वन एक विजेट ले लेना है और इसको आपको छोड़ देना है इस विजेट के नीचे। अब यहाँ पर उसको सिर्फ इस तरह से आप ड्रैग करेंगे तो आपकी जो साइज़ है वो वन क्रॉस टू हो जाएगी। अब यहाँ पर गूगल सर्च बार को यूज़ करना है तो इसके लिए आपको अगेन जाना है विजेट में। अब यहाँ पर काफ़ी लोगों को पता नहीं है कि गूगल का जो सर्च बार है उसको कैसे मॉडिफाई करना है। तो यहाँ पर गाइस देख सकते हैं कुछ इस तरह का आपको गूगल का विजेट है वो देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले आप उसको ले लीजिए। इसके बाद यहाँ पर गूगल का एक ऑप्शन लिखा हुआ है, यानी कि गूगल जहाँ पर लिखा है वहाँ पर टैप करिए। यहाँ पर जो आपका आइकन है वहाँ पर क्लिक करिए। यहाँ पर सेटिंग में जाइए, यहाँ पर गाइस सर्च विजेट में जाइए, कस्टमाइज विजेट में जाइए और जो भी आपको विजेट पसंद है, जैसा स्टाइल आपको पसंद है वैसा यहाँ से चूज़ कर लीजिए। कुछ लोग बोलते हैं कि भाई डार्क मोड कैसे करें, तो यहाँ पर देख सकते हैं dark mode light mode enable हो चुका है। यहाँ पर डन कर दीजिएगा। अब यहाँ पर जो उसकी साइज़ है स्मॉल करने के लिए लॉन्ग प्रेस करिए और यहाँ से उसकी साइज़ रिड्यूस कर दीजिएगा। अब यहाँ पर सबसे पहले ले लेते हैं के डब्ल्यू जी टी का क्लॉक का विजेट। तो यहाँ पर इस विजेट पर टैप करना है। डिस्क्रिप्शन में इसमें कस्टम विजेट का एक फाइल है वो अपलोड कर दूंगा, तो आपको डिस्क्रिप्शन में डाउनलोड करना पड़ेगा। डाउनलोड करने के बाद इस, इस इंपोर्ट बटन पर आपको क्लिक करना है। याद रखिए इस इंपोर्ट बटन पर टैप करते ही आपको यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल जाएगा अगर आपने डाउनलोड किया हुआ है तो। जो विजेट का नाम है वो आप देख सकते हैं anime setup nine by TechRush. इसको सिंपल से चूज कर लेना है। चूज करते ही गाइस आपका जो सेटअप है वो मीन्स आपका जो विजेट है वो कुछ इस तरह का शो करने लगेगा। तो यहाँ पर हमने थोड़ा सा डिजाइन किया हुआ है तो आप इजीली यहाँ पर टिक कर दीजिएगा। टिक करते ही गाइस आपका यहाँ पर जो विजेट है वो सक्सेसफुल अप्लाई हो जाएगा। मान लो कोई भी आपको पोजीशन में दिक्कत आती है तो यहाँ से स्केल डाउन और स्केल अप कर सकते हैं। फिर इस सेव बटन पर क्लिक करना मत भूलिएगा। यहाँ पर मिनिमाइज कर देंगे तो हमारा जो एक विजेट है वो सक्सेसफुली अप्लाई हो चुका है। अब यहाँ पर हम यूज़ करते हैं सेकंड नंबर के विजेट। तो हमने दूसरा विजेट को यूज़ किया है जिसका नाम है जेना के डब्ल्यू जी टी। ये भी बिल्कुल फ्री में आपको गूगल प्ले स्टोर से मिल जाएगा, तो सिंपल सा उसको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद उसका ए एफ थ्री करके जो विजेट होगा उसको आप सर्च करेंगे। अगर नहीं पता तो इस जेना के डब्ल्यू जी टी को ओपन करें, इस सर्च बार में जाइए और यहाँ पर लिखिए एफ थ्री। एफ थ्री लिखते ही गाइस आपको यहाँ पर जो विजेट हमने यूज़ किया है वो देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पर क्लिक करते ही गाइस आप देख सकते हैं काफ़ी स्मॉल साइज में आपको देखने को मिलेगा। चलिए यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं जो उसकी साइज़ है वो काफ़ी कम है। तो गाइस यहाँ पर विजेट पर साइड में क्लिक करिएगा तो आपका अगेन विजेट है वो ओपन हो जाएगा। फिर से क्या करना है, ओवरले ग्रुप में जाना है। इस सेकंड नंबर ओवरले ग्रुप को आप कर दीजिए डिलीट। डिलीट करते ही गाइस आपका कुछ इस तरह का बार है वो रिमूव हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर जाना है लेयर में और लेयर में जो उसकी स्केल है उसको करना है इंक्रीज। गाइस याद रखिए कुछ इस तरह का साइज इंक्रीज कर देंगे तो आपको यहाँ पर ओवरले ग्रुप पर टैप करना है। फिर से ओवरले ग्रुप पर जाएंगे तो आपको यहाँ पर तीनों विजेट है उसको सिलेक्ट करके पोजीशन है उसको चेंज करना है। आपको अपने फ़ोन के अनुसार जो विजेट है उसकी साइज और उसकी जो डिजाइन है वो चूज कर लेना है।
जैसे कि यहाँ पर हम स्क्रीन पर करते हैं। फाइनली हमारे यहाँ पर जो विजेट का साइट है वो सक्सेसफुल हो चुका है। तो यहाँ पर हम कर लेते हैं अप्लाई। तो फाइनली गाइस यहाँ पर हमारा जो के डब्ल्यू जी टी का दोनों कस्टम विजेट है वो हो चुका है कंप्लीट। अब यहाँ पर देख लेते हैं काफ़ी कमाल का लुक है वो हो चुका है। कंट्रोल सेंटर की बात करें, सेटिंग की बात करें, फोन डायलर की बात करें, सब कुछ हमारा चेंज हो चुका है। बट वेट, यहाँ पर कुछ चेंजेस लगता है, कुछ मिसिंग लगता है, वो है उसके आइकन पैक। अब आखिरी बारी आ जाती है आइकन पैक के लिए, तो उसके लिए अगेन एक थीम स्टोर से एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा जिसका नाम है जेसन we twelve. तो फाइनली हमारे यहाँ पर आइकन पैक है वो भी हो चुके हैं डन। तो आप मुझे कमेंट करके बताइए ये हमारा जो सेटअप है वो क्या आपको पसंद आया या नहीं। तो यहाँ पर ऐसे ही हम शानदार कमाल के Xiaomi के सेटअप है वो बनाने वाले हैं आप सभी के लिए। तब तक क्या आप इस सेटअप का यूज़ करेंगे या नहीं मुझे कमेंट करके जरूर बता दे। और हमारे चैनल techrush को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक श्योर कर दीजिए, क्योंकि काफ़ी शानदार कमाल के मिनिमलिस्टिक आपको कस्टम होम स्क्रीन सेटअप है वो देखने को मिलेंगे। सभी का यूज़ आप Xiaomi theme की मदद से कर सकते हैं। तो I hope आप लोगों को आज का काफ़ी कमाल का anime home screen setup है वो पसंद जरूर आया होगा। तो चलिए गाइस मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।